Hello friends, welcome to YouTube channel education Niketan. अब जबकि परीक्षा के मुश्किल से आठ से नौ दिन बचे हैं, क्योंकि सेंटर इतना दूर दिया है कि एक से दो दिन तो आप ट्रैवल का लगा लें। ऐसे में अब आपने कार्यक्रम शुरू कर दिया होगा रिवीजन का, और रिवीजन के ही कड़ी में हम आज बिहार स्पेशल हिस्ट्री को लेकर उपस्थित हैं। इसमें हम बस उन्हीं टॉपिक को हमने शामिल किया है जिससे पिछले दस सालों में कम से कम चार से पाँच प्रश्न पूछे गए हैं। सबसे पहले हम बौद्ध धर्म को देखते हैं, क्योंकि इससे हर इस एग्जाम में यानी हर साल एक से दो प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एकदम ब्रीफ में देखते हैं बौद्ध धर्म। इसके संस्थापक गौतम बुद्ध थे। इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ है और इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। जन्म स्थान कपिलवस्तु लुम्बिनी। पिता शुद्धोदन शाक्य गण के थे, इस बात को आप याद रखेंगे। माता, तो इनकी माता में आपको दो नाम याद रखना होगा। एक तो जो जन्म देने वाली माता थी माया देवी, और दूसरी पालनहार जो थी इनकी प्रजापति गौतमी। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था और इनका विवाह सोलह वर्ष की उम्र में हुआ था। इनके एक पुत्र भी थे राहुल, इस नाम से तो आप परिचित ही होंगे। तो इस तरीके की बात आपको याद रखने के लिए मैं बोलता हूँ कि आपको याद रहे चीज़ें। गृह त्याग महाभिनिष्क्रमण की घटना कहा जाता है और इन्होंने उन्नीस वर्ष की, सॉरी, ट्वेंटी नाइन ईयर की एज में गृह त्याग कर दिया था। आप जब इसे पढ़ेंगे और जब जैन, जैन दर्शन पढ़ेंगे तो दोनों को हम कंपैरिजन कर लेंगे ताकि फैक्ट अमलगेट ना हो आपका। गुरु थे इनके वैशाली के आलार कलाम, जिन्हों, जिनसे इन्होंने सांख्य दर्शन की शिक्षा ली थी। इसके बाद राजगीर में रुद्रक रामपुत्र, इन, इन्होंने भी इन्हें शिक्षा दिया था। उरुवेला में बुद्ध को कौंडिन्य सहित कुल पांच साधक मिले थे। तो बस केवल नाम याद रखिएगा उरुवेला जगह का। छः वर्ष की तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष में, उनतीस वर्ष में इन्होंने घर छोड़ा। छः वर्ष की रिगुरस तपस्या की और निरंजना नदी यानी फल्गु नदी जो गया के पास में है, वैशाख पूर्णिमा के दिन पीपल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। याद रखिएगा जैन में बिल्कुल सेम तरीके के फैक्ट्स आएंगे, केवल चीज़ें बदल जाएंगी। प्रथम उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया और इस उपदेश देने की घटना को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया है। सर्वाधिक उपदेश इन्होंने किस स्थान पर दिए हैं? तो श्रावस्ती में दिए हैं। किस भाषा में इन्होंने उपदेश दिए हैं? पाली भाषा में दिए हैं। इन बहुत सारे राजाओं ने क्या किया, बौद्ध धर्म को पालन किया, तो उनमें मुख्य थे बिंबिसार, प्रसेनजीत और उदयन। इनकी मृत्यु की घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। कब हुआ? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, अस्सी वर्ष की उम्र में। ऐसा माना जाता है, किंवदंती है कि चुंद्र द्वारा अर्पित भोजन के बाद इनकी मृत्यु हुई। चीनी परंपरा में जो इनकी जन्म और मृत्यु की गणना की जाती है उनको कैंटोन अभिलेख कहते हैं।
त्रिपिटक का संबंध पूछ लेता है कभी कभी कि किस धर्म से है, तो बौद्ध धर्म से है। विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक, ये तीनों पाली भाषा में लिखी गई है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि किस में दर्शन के संबंधित बातें हैं, किस में नियम है और किस में शिक्षा दी गई है। तीन चीज जान लीजिए, बौद्ध धर्म भगवान को नहीं मानता यानी निरीश्वरवादी है, पुनर्जन्म को मानता है लेकिन आत्मा को नहीं मानता, चेतना के प्रवाह को मानता है। एकदम क्रिस्टल क्लियर रखिएगा इन चीज़ों को। बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए मिनिमम जो एज निर्धारित की गई थी वो पंद्रह वर्ष थी और इस घटना को उप, उप संपदा कहते थे। बस आपको उप संपदा क्या होता था, बौद्ध धर्म में सम्मिलित होने की जो घटना है या प्रक्रिया है उसे ही बोलते हैं। त्रिरत्न हमेशा पूछा जाता है कि बौद्ध का क्या है, जैन का क्या है। तो जो बौद्ध का त्रिरत्न है बुद्ध, धम्म और संघ। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट, जिससे एक प्रश्न बहुत बार पूछे गए हैं, बौद्ध सभाएं। प्रथम सभा हुई चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, द्वितीय हुई चार तीन सौ तिरासी, हंड्रेड का गैप, तृतीय दो सौ इक्यावन कहीं कहीं लिखता है, कहीं कहीं दो सौ पचपन लिखता है। इम्तियाज अहमद को हम फॉलो करेंगे, दो सौ पचपन उन्होंने लिखा है, क्योंकि जब रेफरेंस भी मांगा जाता है बीपीएससी के द्वारा तो लूसेंट को नहीं मानते हैं, इम्तियाज अहमद को ही मा-, मानते हैं। इसके बाद जो चौथी सभा हुई थी वो पहली शताब्दी में हुई थी। पहला गिरिविच यानी राजगिरी, दूसरा वैशाली, तीसरा पाटलिपुत्र, चौथा कुंडलवन। अध्यक्ष महाकश्यप, सभाकामी, मोरी पुत्र तिस्त और वसुमित्र और अश्वघोष। राजा शासनकाल देखिए, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क। बिल्कुल आप क्रिस्टल क्लियर याद रखें, आपसे कोई भी पूछ दे याद होना चाहिए कौन, अजातशत्रु, कालाशोक, अशोक, कनिष्क। अब देख लेते हैं कौन कौन सी घटनाएं हुई। पहला में क्या हुआ, सूत पिटक और विनय पिटक बनाए गए। दूसरी में क्या हुआ, महासंघिक और स्थाविर में दो विभाजन हुआ। इसके बाद तीसरे में अभिधम्म पिटक के कठोर नियम बनाए गए और चौथे में हीनयान और महायान शाखाएं आपस में बट गई। तो कितना आसान तरीके से हम सारे फैक्ट्स को कवर करते जा रहे हैं। अंतिम तक अगर आप देखेंगे तो लगभग सारे के सारे फैक्ट्स कवर हो जाएंगे। प्रसिद्ध बौद्ध सारिपुत्र का जन्म नालंदा में हुआ था। बुद्ध के अनुसार पाटलिपुत्र के विनाश के तीन कारण थे। भविष्यवाणी की थी कि तीन कारण से पाटलिपुत्र का विनाश होगा, आंतरिक कलह, अग्नि और बाढ़। बुद्ध ने हमेशा मध्यम मार्ग अपनाया, यानी उनको उपदेशों का मार्ग क्या होता था, मध्यम मार्ग होता था। उन्होंने अष्टांगिक मार्ग दिया। इस अष्टा-, अष्टांगिक मार्ग को आप याद कर लेंगे। जातक कथाएं में बेसिकली क्या है कि बुद्ध की पुनर्जन्म की कहानी बताई गई है और हीनयान का जो प्रमुख ग्रंथ है वो कथा वस्तु है। पड़ोसी देशों से बौद्ध धर्म का प्रचार पद्म संभव ऋण पाँच ने किया था और सर्वाधिक बुद्ध मूर्ति जो है वो गंधार शैली में बनी हुई है, लेकिन पहली बुद्ध मूर्ति मथुरा कला में या मथुरा शैली में बनी हुई थी, ऐसा माना जाता है।
बोध गया में लगा बौद्ध वृक्ष जो है वो फोर्थ जनरेशन का है। एक प्रश्न पूछ चुका है कि बौद्ध वृक्ष जो लगा हुआ है वो किस जनरेशन का है, तो चौ-, चौथी पीढ़ी का वो बौद्ध वृक्ष है। अब हम देख लेते हैं जैन दर्शन से कुछ, अगर चाहें तो एक दो फैक्ट और भी याद रख सकते हैं बौद्ध धर्म में। जैसे कभी पूछ दे कि जन्म का प्रतीक क्या है, तो कमल और साढ़, गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा, ज्ञान का प्रतीक पीपल वृक्ष, निर्वाण पद चिन्ह और मृत्यु स्तूप। मृत्यु का क्या प्रतीक है? स्तूप। अब हम जैन, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव यानी प्रथम तीर्थंकर इसके ऋषभदेव थे, जिनका की जो प्रतीक चिन्ह है साढ़ है। और इसके जो अंतिम तीर्थंकर थे वो महावीर थे, चौबीसवें तीर्थंकर थे। और इनकी जो सिंबल है या प्रतीक है वो सिंह है। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ, इनका सिंबल सर्प है। और अरिष्टनेमि जो इसके बाईसवें तीर्थंकर थे, इनका जो सिंबल है वो शंख है। दो का जिक्र ऋग्वेद में मिलता है, ऋग्वेद और अरिष्टनेमि। महावीर का जन्म 540 ईसा पूर्व में हुआ, कुंडलग्राम वैशाली में। इनका बचपन का नाम वर्धमान था और उनका बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। तो आप कंपैरेटिव यहाँ से याद करना शुरू कीजिए तुलनात्मक रूप से। पिता सिद्धार्थ वज्जी संघ के ज्ञातृक कुल में इनका जन्म हुआ था। माता त्रिशला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। पुत्री अनुजा यानी प्रियदर्शनी नाम था उनकी पुत्री का। नंदीवर्धन की यानी जो इनके बड़े भाई थे, इनके पिता की मृत्यु हो चुकी थी जब ये संन्यास लेने जा रहे थे, तो इन्होंने बड़े भाई से आज्ञा लेकर संन्यास की यात्रा शुरू की थी। बौद्ध ने छः साल की तपस्या की थी, इन्होंने बारह वर्ष की तपस्या की थी। बौद्ध को पीपल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ है, इन्हें साल वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ। उन्हें निरंजना फल्गु नदी के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ किनारे, और इन्हें ऋजुपालिका नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ। तीन चीजें ज्ञान प्राप्त करने के बाद महावीर के बारे में बोला गया, जिन विजेता, अर्थ पूज्य और निर्ग्रंथ मने बंधनहीन। इनके प्रथम अनुयायी इनके जो दामाद थे वो जामिल बने। महावीर ने शिष्यों को ग्यारह गंधर्वों में विभाजित किया था। जैन धर्म का प्रथम उपदेशक आर्य सुधर्मा को माना जाता है। किसके बाद? यानी महावीर की मृत्यु के बाद। भद्रबाहु और स्थूलबाहु ने दो शाखाएं बांट दी आगे चलकर। इसका भी कारण था 320 ईसा पूर्व जब एक बहुत बड़ा 12 साल का अकाल पड़ा था, तो उस समय भद्रबाहु के नेतृत्व में एक बड़ा जत्था साउथ में कर्नाटक चला गया था, जो आगे चलकर दिगंबर यानी नग्न कहलाया, जो वस्त्र नहीं पहनते थे, और जो उत्तर भारत में ही रह गया था वे श्वेतांबर कहलाया, वे श्वेत वस्त्र पहनते थे। बौद्ध धर्म त्रिरत्न, सॉरी जैन धर्म त्रिरत्न है, दर्शन यानी सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। पांच महाव्रत हैं, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचार्य।
अब देख लेते हैं, ईश्वर दोनों नहीं मानता, बौद्ध भी नहीं मानता, जैन भी नहीं मानता। आत्मा बौद्ध भी नहीं मानता, जैन भी नहीं मानता। सॉरी, जैन आत्मा को मानता है लेकिन जीव को मानता है, आत्मा को नहीं मानता है, चेतना के प्रवाह को मानता है। पुनर्जन्म दोनों ही मानते हैं। संत भंगी नय, स्यादवाद और अनेकांतवाद, ये तीनों ही सिद्धांत जैन दर्शन से जुड़े हुए हैं। खजुराहो के जैन मंदिर चंदेल शासक श्रवण बेलगोला किसने बनाया था? खजुराहो का जैन मंदिर चंदेल शासकों ने। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति है, वो कहाँ पे स्थित है? कर्नाटक में। उदयन बौद्ध धर्म के भी समर्थक थे और जैन धर्म के समर्थक थे। इसके अलावा चंद्रगुप्त मौर्य, खारवेल, अमोघवर्ष और चंदेल, ये बेसिकली किसके थे? जैन धर्म के थे, धर्म के समर्थक थे। कल्प सूत्र में भद्रबाहु ने जैन तीर्थंकरों को जीवनी लिखी है। कल्पसूत्र किसने लिखी है? भद्रबाहु ने। इसमें लिखी क्या है? तो जैन तीर्थंकरों की उन्होंने जीवनी लिखी है। बौद्ध को निर्वाण प्राप्त हुआ था अस्सी वर्ष में और जैन को निर्वाण प्राप्त हुआ बहत्तर वर्ष में। पावापुरी राजगीर में प्राप्त हुआ था चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। अब दो जैन संगतियां हुई थी। पहली जैन संगति तीन सौ ईसा पूर्व में हुई थी। पाटलिपुत्र उस समय जो इसके अध्यक्ष थे असुलभद्र थे और जो शासक था वो चंद्रगुप्त मौर्य था। द्वितीय बौद्ध संगति छठी शताब्दी में हुई थी, बल्लभी गुजरात में। क्षमा श्रवण इसके अध्यक्ष थे। इसमें क्या हुआ था? दिगंबर और श्वेतांबर दो धड़े अलग अलग हो गए थे। इसके बाद कहीं कहीं पूछ चुका है एक बार कि बारहवें तीर्थंकर कौन थे और इनका जन्म कहाँ हुआ था। तो वसुपूज्य जैन धर्म के बारहवें तीर्थंकर थे और इनका जन्म चंपा में हुआ था। इनकी जितनी भी किताबें हैं उनकी भाषा क्या है? वो प्राकृत है। अब हम देख लेते हैं महाजनपद। महाजनपद सोलह है। इन महाजनपदों की जानकारी बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में मिलती है। इस फैक्ट को आप याद रखेंगे, कई बार पूछ चुका है। बिहार में इन सोलह महाजनपदों में मात्र तीन महाजनपद ही आते हैं। अंग, जिसकी राजधानी है चंपा, और जो वर्तमान दृष्टि से देखें तो भागलपुर और मुंगेर, जगह याद रखिएगा क्योंकि जगह भी पूछ चुका है। मगध, गिरिविज और राजगृह दोनों एक ही नाम है। वर्तमान में देखें तो पटना गया वाला क्षेत्र आता है इसमें। वज्जी, वैशाली, मिथिला, विदेह। वर्तमान समय में देखिएगा तो दरभंगा, मुजफ्फरपुर। प्रथम गणतंत्र कहाँ हुआ था? तो यह भी, इसका भी जवाब होगा वज्जी या वैशाली में। मगध तथा अंग महाजनपद को कभी कभी पूछता है कि कौन सी नदी पृथक करती है, तो इसका सही उत्तर होगा चंपा नदी इन दोनों को पृथक करती है। वज्जी आठ राज्यों का संघ था। महाजनपद युग में पावापुरी मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। अब चाहें तो सोलह जो महाजनपद हैं उनकी जो राजधानी है उसे याद कर लेंगे, क्योंकि अगर मिलान करने का पूछ दे, जैसे मत्स्य की राजधानी विराटनगर, अस्मक की राजधानी पोटली, गंधार की राजधानी तक्षशिला, पंचाल की राजधानी अहिस्पत, मल्ल की राजधानी कुशावती, कौशल की राजधानी श्रावस्ती। इसके बाद हम देख लेते हैं कि मगध साम्राज्य का विस्तार कैसे कैसे हुआ, क्योंकि मगध बीपीएससी का सबसे हॉट टॉपिक्स में से एक रहा है हमेशा से। तो सबसे प्राचीन वंश मगध का जो था वो बृहद्रथ वंश था। बृहद्रथ बेसिकली जरासंध, जरासंध के पिता थे। इनके बारे में अगर कहीं देखना चाहते हैं तो आप जब राजगीर जाएं तो ज़रूर जाएं, वहाँ पे एक जगह है जहाँ पे इनके बारे में आपको ढेर सारी जानकारियाँ मिलेंगी। लेकिन जो मगध का वास्तविक संस्थापक माना जाता है वो हर्यक वंश के जो प्रथम शासक थे, यानी कि बिंबिसार, उन्हें माना जाता है। बिंबिसार ने बृहद्रथ को हराकर अंग को मगध में मिला लिया था और राजधानी बनाई थी राजगृह। बिंबिसार को ही इसका वास्तविक संस्थापक माना जाता है और इसका जो कार्यकाल है वो 544 से चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व है। हर्यक वंश को प्रतिहंता वंश भी कहा जाता है, क्योंकि जो भी इसके शासक बने उन्होंने अपने पिता को क्या किया, हत्या की या किसी तरीके से उनको मार दिया। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप एक बार देख लेंगे कि इन्होंने शादियों के द्वारा अपने राजनीतिक वर्चस्व को बढ़ाने की कोशिश की थी। तो प्रसेनजित की बहन महाकौशल्या, चेटक की पुत्री चेलन्ना और मध्य प्रदेश जो पंजाब में है वर्तमान समय में, क्षेमा से की थी शादी। इस तरीके का प्रश्न पूछा नहीं गया, लेकिन आप एक बार देख लेंगे। आजात शत्रु जो बिंबिसार है उसे श्रेणिक के नाम से भी जाना जाता है, तो इस चीज़ को आप याद कर लेंगे। आजात शत्रु कुणिक के नाम से इसे जाना जाता था। इसने चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में शासन किया। इस, इसने गद्दी अपने पिता की हत्या कर कर या उसे बंदी बनाकर, और बंदी के दौरान ही उसकी मृत्यु हो गई थी, इसलिए कहा जाता है कि इसने पिता की हत्या करके गद्दी लिया। इसके बाद उदयन चार सौ इकसठ ईसा पूर्व इसने पाटलिपुत्र के नगर के को राजधानी बनाया अपना, पाटलिग्राम की स्थापना की। इसके बाद इस जो अंतिम शासक हुआ वो नागदशक हुआ, यानी हर्यक वंश का अंतिम शासक। तो अंतिम और प्रथम याद रखिएगा हमेशा, हर्यक वंश का प्रथम संस्थापक कौन था? बिंबिसार। अंतिम शासक नागदशक। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? शिशुनाग। इसने राजधानी बनाई अपनी वैशाली। इसके बाद कालाशोक, और इस वंश का सबसे अंतिम जो शासक था वो नंदी वर्धन था। इसके बाद नंद वंश की स्थापना की महापद नंद ने। एक बार प्रश्न पूछा गया कि, कि किसके समकालीन थे, तो घनानंद जो थे, जो नंद वंश के अंतिम, अंतिम संस्थापक थे, सॉरी अंतिम शासक थे, वो सिकंदर के समकालीन थे।
अब मगध के बाद हम आते हैं मौर्य पे। मौर्य साम्राज्य के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य को माना जाता है, जिनका कि जन्म 345 ईसा पूर्व हुआ था और इनकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। जहाँ तक मौर्य वंश की स्थापना का प्रश्न है तो 320 ईसा पूर्व इम्तियाज अहमद के अनुसार, लूसेंट में 322 ईसा पूर्व दिया है, लेकिन हम इम्तियाज अहमद को ही मान के चलते हैं। घनानंद को हराने में चाणक्य ने मदद की थी इनकी। चाणक्य हो, विष्णुगुप्त हो, कौटिल्य हो, एक ही पर्सन के लिए तीनों नाम यूज होते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस निकेटर को हराया था इन्होंने। इसके बाद उनकी जो बेटी थी कार्नेलिया, उसने उसके साथ इन्होंने विवाह किया था। सेल्यूकस निकेटर ने मेगास्थनीज को राजदूत के रूप में इनके पास तीन चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में 315 ईसा पूर्व में भेजा था। मेगास्थनीज की प्रसिद्ध रचना है इंडिका, जो कि कई बार पूछा जा चुका है, आप याद रखेंगे। इनकी मृत्यु दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व श्रवणबेलगोला में हुई थी। 12 वर्ष का भीषण अकाल, जो कि जिसका कि जिक्र मैंने किया था उस समय जब जैन दर्शन हम पढ़ रहे थे। इन्हें भारत का मुक्तिदाता भी कहा जाता है क्योंकि यूनानियों से इन्होंने भारत की मुक्ति दिलाई थी उस समय। नेक्स्ट आता है बिंदुसार। बिंदुसार दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व आजीविक संप्रदाय से बिंदुसार को शत्रु विनाशक कहा जाता था और जैन ग्रंथों में इनके लिए शब्द जो यूज हुआ है वो सिंहसेन क्या हुआ है। एथेनियस के अनुसार बिंदुसार ने सीरिया के शासक से मदुरा, सूखे अंजीर और दार्शनिक मांगे थे। इसके बाद बिंदुसार के बाद आता है अशोक। अशोक महान शासक थे। जिस समय इन्होंने गद्दी प्राप्त की उस समय अवंती के राज्यपाल थे दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में। इसके आठ साल बाद यानी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर इन्होंने आरोपण आक्रमण कर दिया और कलिंग की राजधानी थी तोसली। एक चीज़ और याद रखेंगे कि मस्करी और गुर्जरा दो ही ऐसे अभिलेख हैं जिसमें इनका नाम अशोक नाम है, बाकी में इनका नाम प्रियदर्शनी या अलग नामों से इन्हें जाना गया है। उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु ने अशोक को बौद्ध धर्म की शिक्षा दी थी। अशोक ने बराबर की पहाड़ियों पर आजीविकों के लिए कई गुफाओं का निर्माण किया था, जिसमें प्रमुख चार गुफाएं हैं: कर्ज, चौपार, सुदामा और विश्वोपड़ी। इनके पुत्र दशरथ ने भी नागार्जुन गुफा पर तीन गुफाओं का निर्माण किया था। लोमहर्ष और भी दो गुफाएं थी, उनका नाम मुझे याद नहीं है, आप कमेंट सेक्शन में अगर आपको याद हो तो ज़रूर बताएं। इसके बाद इन्होंने अपने पुत्र यानी अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और संघमित्रा को श्रीलंका भेजा था। पुत्री थी संघमित्रा और पुत्र थे महेंद्र, जिनको इन्होंने श्रीलंका भेजा था। अशोक के शिलालेख की खोज 1750 ईस्वी में फेनथेलर ने की थी और इसे सबसे पढ़, पहले पढ़ने का काम किया था जेम्स प्रिंसेप ने। जेम्स प्रिंसेप का नाम आप एकदम याद कर लेंगे क्योंकि ये कई बार पूछा जा चुका है।
अब हम आते हैं मौर्योत्तर बिहार में, यानी मौर्यों के शासन के अंत के बाद शुंग वंश की स्थापना हुई 150 ईसा पूर्व से एक सौ उनचास ईसा पूर्व तक। पुष्यमित्र शुंग ने इसकी स्थापना की। इसकी राजधानी विदिशा थी। भरहुत स्तूप का निर्माण भी इन्होंने कराया और शुंग वंश के अंतिम शासक थे देवभूति। इसके बाद कान्व वंश 75 ईसा पूर्व से 30 ईसा पूर्व वसुदेव इसके संस्थापक थे और इसके अंतिम शासक थे सुशर्मा। आंध्र सातवाहन वंश के सिमुक के द्वारा इन्हें पराजित कर दिया गया। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगे तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमने सिक्सटी सिक्स बीपीएससी के लिए एक प्लेलिस्ट भी बना रखा है जिसमें भारत बिहार की अर्थव्यवस्था, आर्थिक सर्वेक्षण, बजट, सरकारी योजनाओं की कंपाइलेशन, बिहार का करंट अफेयर्स, इसके साथ साथ सारे जो टॉपिक हमने बताया उस पर एम बेस्ट एमसीक्यू ये आपके लिए अपलोड कर रखा है। अगर आप चाहते हैं कि हम इससे आगे यानी कि कनाड वंश, गुप्त, शेरशाह सूरी, यानी बिहार में जो फेमस शासक रहे इतिहास में, उन सारे को सेकंड पार्ट लेकर आएँ तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं।